नमस्कार स्टूडेंट्स और जुडिशियल एस्पिरेंट्स। आज का ये जो वीडियो है शॉर्ट वीडियो है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये हम वो बात करने जा रहे हैं कि जो जो judiciary के लिए तैयारी करना चाहते हैं या जुडिशियल सर्विसेज में आना चाहते हैं, तो उसमें ऐसी क्या पाँच Qualities चाहिए आपको जिससे कि आप एक सक्सेसफुल जुडिशियल career को प्राप्त कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि क्या-क्या ऐसी रिक्वायरमेंट है जिसके बिना शायद आपका प्रिपरेशन अधूरा हो जाए और आपके सपने भी पूरे ना हो पाएँ। ठीक है, तो सबसे पहली क्वालिटी जो हम देखेंगे वो यहाँ पे हमको दिख रही है, वो ये है क्या, प्रिपेयर अ शेड्यूल। एक आप अपना शेड्यूल तैयार कीजिए, राइट, कि मैं ये जितने भी सारे टॉपिक्स हैं इसको मैं कैसे पढ़ूंगा ऑन अ डेली बेसिस, क्योंकि ये एक रिगरस टाइप ऑफ प्रिपरेशन है, इसमें आपको मेहनत लगी, आपके लिए जिसे हम कहते हैं ना वर्ड परसिवरेंस लगने वाला है काफ़ी कुछ, तो आपको डटे रहना है, आपको जुड़े रहना है और आपको लगे रहना है, राइट। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक शेड्यूल बनाएंगे और उस शेड्यूल को बिल्कुल उसे हम फॉलो करेंगे, उससे हम शेड्यूल से इधर से उधर नहीं होने वाले हैं, right. So prepare a schedule जो कि आपके हिसाब से है और आपके जितने भी जो भी आपके कमिटमेंट्स हैं, आपको, अ, कोचिंग पे जाना है, आपको फिर वापस आना है, अगर आप कॉलेज में हैं तो कॉलेज की टाइमिंग क्या क्या है, what ever it is, तो उसके हिसाब से आप एक शेड्यूल बनाएंगे और उसी हिसाब से अपना प्रिपरेशन शुरू कर देंगे। तो पहला ये हो गया। दूसरे सेक्शन, दूसरा क्या रिक्वायरमेंट हो सकता है, dedication and minimum ten to twelve hours of study are absolutely required. तो जब मैं आपको डेडिकेशन की बात करता हूं तो डेडिकेशन का मतलब यह है कि अब आपके पास सिर्फ बस एक ही गोल दिख रहा है आपको, वो है आपको कि आपको जज का एग्जाम को क्लियर करना है। आपने इधर उधर भटकना नहीं है कि मैं ये भी कर लूं, मैं वो भी कर लूं, भाई ये भी सही लग रहा है, वो भी सही लग रहा है, मैं वीडियो बना लूं, मैं तो यूट्यूबर बन जाऊं, ये सब करेंगे तो फिर मामला सही नहीं है। तो डेडिकेशन के साथ में आपको हार्डवर्क की ज़रूरत पड़ेगी और वो आपको मैंने बता दिया है कि अगर आपने दस से बारह घंटा आपने तबीयत से दे दिए, छः आठ महीने दस महीने, बस उसके बाद आपकी लाइफ एक तरीके से सेट हो सकती है। ठीक है, so dedication and minimum ten to twelve hours is required. आगे चलते हैं नंबर थर्ड। नंबर थर्ड में है क्या कि allot at least one hour to reach to read general knowledge, recent judgments and newspapers. आपको ये पता ही है, जो जो judiciary के एग्जाम दे चुके हैं, दे रहे हैं, देने वाले हैं, तो उनको ये अच्छी तरह से पता है कि रीसेंट जजमेंट्स की क्या वैल्यू है, राइट। जब आप आंसर राइटिंग करते हैं तो रीसेंट जजमेंट्स की डेफिनेटली बहुत अच्छी वैल्यू है। तो अगर आपको रीसेंट जजमेंट्स पता है, फाइन, तो उस केस में वो आपके लिए एडवांटेज है। ठीक है, तो जीके आपको ज़रूरत है ही, क्योंकि जीके कहीं ना कहीं law में भी इंक्लूड होता ही रहता है, और न्यूज़ और न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर इन सब का सोर्स है। ठीक है, आप कोई भी एक अच्छा न्यूज़पेपर ले लीजिए और उसको आप डेली पढ़िए। न्यूज़पेपर आपको बहुत कुछ दे के जा सकता है और एक बहुत ही सस्ते, मतलब उसका रेट ही क्या है आज की रेट पे, जितना वो आपको एक इंफॉर्मेशन दे के जाता है। तो आपके जो दिनचर्या में ना, सुबह उठते ही अगर आपने न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा है तो या that means आप एक बहुत कुछ गलती करने वाले हैं, कर रहे हैं, राइट। सो प्लीज़ आपको एटलीस्ट एक घंटा इन सब चीज़ों के लिए देना ही पड़ेगा, राइट। आते हैं नंबर फोर्थ में कि practice English and Hindi language to prepare for the judiciary examination. तो आपको इंग्लिश में अगर जिसको जो भी इंग्लिश में दे रहे हैं, क्योंकि आपको पता ही है इंग्लिश और हिंदी के बिना, हाँ वर्नाक्यूलर बाद में हो सकता है आगे, लेकिन जो बेसिकली इस दो जो सब्जेक्ट्स हैं, इस दो सब्जेक्ट में आपकी पकड़ होनी चाहिए, फाइन। तो जहाँ पे हिंदी रिक्वायरमेंट है तो आपको हिंदी का पेपर देना पड़ेगा, जहाँ पे इंग्लिश तो हर जगह एक तरीके से रिक्वायरमेंट है ही, ठीक है। तो ये इंग्लिश भी अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो उसके लिए भी जब मैंने कहा कि न्यूज़पेपर आपको पढ़ना है तो वो बिल्कुल वो भी आपको बहुत हेल्प करने वाला है, आपके वोकेबलरी को इंक्रीज करेगा वो, ठीक है। उसके बाद आते हैं go through the previous papers to know what areas to focus on. You will also understand the previous year trends. ये तो एब्सोल्यूट मस्ट है, ठीक है। इसके बिना तो मतलब आपकी judiciary बिल्कुल अधूरी है। आपको प्रीवियस के पेपर जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो तो आपको जानना ज़रूरी ही है। देखिए एमसी जो आपके जो प्रीलिम्स होते हैं, अगर आपने प्रीवियस पेपर्स को अच्छी तरह से कर लिया है तो मतलब आप ऑलमोस्ट एश्योर्ड हैं कि कहीं ना कहीं आपका प्रीलिम्स तो क्लियर हो जाएगा। तो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन, जो पी वाई क्यूज हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, राइट। इसे तो हमें करना ही करना है, दोनों आपके प्रीलिम्स के एज वेल एज मेंस के। तो आपको एक डेफिनेट आइडिया होगा कि आंसर कैसे लिखे, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और उसके आंसर कैसे लिखे जाते हैं, आपके पास आने क्या वाला है, राइट। तो आपके लिए ऐसा नहीं है कि कोई पता नहीं क्या, अब पहली बार आप लिख रहे हैं तो आपको बोले अरे बाप रे क्या पूछ लिया। तो अगर आपने प्रीवियस पूछ लिया है तो इसका मतलब आपको एक आइडिया रहेगा, डेफिनेट आइडिया रहेगा कि मेरे को क्या वो क्वेश्चन और किस टाइप के क्वेश्चन मुझे वो देने वाले हैं। तो इसीलिए मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूँगा, जो पी डब्ल्यू judiciary वाला जो हम, जो हम ये लेके आए, हमारे पास कई सारे ऐसे कोर्सेस हैं, जैसे नीति फाउंडेशन बैच का कोर्स आजकल चल रहा है, तो आप इस कोर्स में भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस केस में हम लोग यहाँ पे हमारा एक प्रश्न लीला का सीरीज भी चल रहा है, जो कि हम एम सी क्यूज़ हम हर सैटरडे को आके हम स्टूडेंट से पूछते हैं, राइट, यही सवाल। और बाकी जो हमारे judiciary के कोर्सेस हैं बहुत ही अच्छे रेट्स में दे रहे हैं आपको, ऐसा नहीं है कि हम लाख दो लाख रुपए मांग रहे हैं। आप हमारे वेबसाइट में आके चेक कीजिए, it is under twenty thousand rupees. बताइए judiciary की प्रिपरेशन सिर्फ बीस हज़ार के नीचे में, लाइक इट इज़ नथिंग, ठीक है। तो आप बिल्कुल आप ये कोर्सेस ले भी सकते हैं हमारे यहाँ पे। आगे चलते हैं। One should clearly understand all the law subjects, recent legal developments. इसका मतलब क्या है कि अंडरस्टैंड का मतलब क्या होता है? अंडरस्टैंड का मतलब आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होती है। आपको जब तक कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी नहीं है तब तक आप आगे उसको आंसर कैसे करेंगे? आप judiciary में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो आपको सीधे सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको क्वेश्चंस पूछने वाले, ना ना, ऐसा कुछ भी नहीं है, राइट। तो जब आप मेंस का एग्जाम देने जा रहे हैं तो मेंस में रियली आप मतलब आपकी वो अंडरस्टैंडिंग की परख होगी वहां पे पूरी तरह से। और इसीलिए मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, तो ये सब देख के हमने, अगर आप हमारे आप यूट्यूब चैनल में जाएंगे तो वहां पे भी देखेंगे हमने अलग से कॉन्सेप्ट सीरीज शुरू कर रखी है, राइट। उस कॉन्सेप्ट सीरीज में हम सारे के सारे केस लॉ, कई सारे केस लॉ हो, कई जो रिसेंट डेवलपमेंट, जो लेटेस्ट के जो केसेस डिसाइड हुए सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में, उसको भी हम वहां पे डिस्कस करते हैं ताकि आप बिल्कुल अपडेटेड रहें, राइट। तो आप वो भी देख सकते हैं वहां पे जाके।
एंड डेफिनेटली ये हम सब करते भी हैं, बट हाँ इसको मैं फिर से एक बार री एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि make your own notes when you start your preparation. तो आप किसी जैसे ना कई स्टूडेंट्स में होता है कि सर आपके नोट्स दे दो, सर आपके नोट्स दे दो, राइट। देखिए नोट्स दे दो वो तो ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली लिखना आपने है, तो इसीलिए नोट्स भी आपके होने चाहिए, फाइन। तो प्लीज़ ये प्रैक्टिस, ये हैबिट डाल लीजिए कि आपको जैसे जैसे आप लिखना, लिखना शुरू कीजिए, लिखना शुरू कीजिए, पढ़ना तो पढ़ना तो है ही, पढ़ने के बाद लिखना भी है आपने, तो उसे लिखिए, उसे हम कहते हैं नोट मेकिंग। जब आप नोट मेकिंग करते हैं तो आपके पास अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा आती है, वो उसकी जो रजिस्टर जो होती है आपके दिमाग में वो भी काफ़ी टाइम तक रहता है। So please make your own notes when you are preparing for the judiciary examination, right. और ये जो एक मैंने एक लिस्ट बना दी है क्विक टिप्स, अगर आप एमसीक्यूज को सॉल्व कर रहे हैं judicial प्रीलिम एग्जामिनेशन के लिए, तो सबसे पहला हम क्या करेंगे, will try to attempt as many questions as possible, obviously yes. क्यों? क्योंकि अगर आपको एक मार्क्स करेक्ट मिलते हैं, एक करेक्ट करते हैं तो एक मार्क मिलते हैं, लेकिन आपको नेगेटिव सिर्फ पॉइंट टू फाइव मिलते हैं अगर नेगेटिव है तो। तो यानी कि एग्जामिनर जो है वो आपको, अ, एनकरेज कर रहा है कि आप ज़्यादा अटेम्प्ट करें, क्योंकि लॉस में सिर्फ पॉइंट टू फाइव ही जा रहा है, वन फोर्थ ही जा रहा है, राइट। तो इसीलिए ऐसा नहीं है कि आप डर के मारे भाग जाएँ और बोले नहीं, नहीं क्या पता मेरा पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, नहीं नहीं, आपको थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ेगा। You have to make those calculated guesses also, right. Then mark the right answer in the OMR sheet. जो ओएमआर शीट है उसको बहुत ही केयरफुली कीजिए, ऐसा नहीं गुफ अप कर दीजिए कि भाई, अ, ऊपर वाली क्वेश्चन नंबर टू में सी डालना है तो क्वेश्चन नंबर थ्री में सी डाल दिया आपने, तो ऐसी सिली मिस्टेक करेंगे तो बस फिर आपसे बाद में सर ही फोड़ेंगे अपना। देन उसके बाद है check if there is a negative marking, right. जैसे मैंने आपको कहा, uh, if there is no negative marking then attempt all the questions. आप तब तो आप छोटे बिल्कुल आप कर दीजिए जितना जो करना है, राइट, उसमें आप चांस ले ही सकते हैं। Leave the most doubtful MCQs if there is a negative marking. हाँ, जिसमें आपको कुछ सर आता पता ही नहीं है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा, कैलकुलेटेड गेस भी नहीं कर सकते, तो मत वहां पे अटेम्प्ट कीजिए, छोड़ दीजिए उसको। Okay, then trust your intuition, the first pick is often right. जब आपको लगता है, आपको पता है, but then you are not sure कि यार ए है या बी है, लेकिन पहली नजर में जब आपको लगता है कि ये ए है तो मार्क कर दीजिए ए और फिर रहने दीजिए। Okay, then apply true और false method if you face a negatively worded questions. अगर कोई नेगेटिवली वर्डेड क्वेश्चंस है तो उसमें फिर आप वही सही गलत का मापदंड लगा के उसमें आप आंसर कर सकते हैं। Read the question twice before taking the correct answer. जहां पे आपको थोड़ा सा भी वो है, अ, कंफ्यूजन है तो दो बार उसे पढ़ लीजिए, कोई हार्म नहीं है। आप मत सोचिए कि मेरा पता नहीं टाइम कम हो जाएगा। हाँ, जहां पे बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन आ गया, तब दो बार पढ़ने की जरूरत नहीं है, सीधा मार्क कीजिए, आगे बढ़िए, राइट। देन Stay calm and confident, a quiet mind can pick answers quickly. ये नहीं कि जाके एकदम परेशान हो गए, पानी पी रहे हैं दस बार, ऐसा नहीं है। स्टे काम, तो स्टे काम कैसे रहेंगे, इसके लिए माइंड की कंडीशनिंग होती है। माइंड की कंडीशनिंग कैसे होती है? जब आप कई सारे मॉक टेस्ट पहले ही दे चुके होते हैं। तो मैं इस बार फिर से वही कहूँगा, अगर आपको मॉक टेस्ट इन सब की प्रैक्टिस चाहिए तो नथिंग बेटर देन पीडब्ल्यू। आप पीडब्ल्यू वाले हमारा ये जो कोर्स है जो मैंने अभी आपको बताए हैं, आप हमारे साइट्स में भी जा सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये सब का सब प्रैक्टिस हम करवाने वाले हैं वहाँ पे। ओके, तो उसको अभी देख सकते हैं। Then do not miss the words like not, except in the question, जहाँ पे वो नॉट बोल रहे हैं, एक्सेप्ट यू नो एक्सेप्ट कर दिया लास्ट में, ठीक है। तो इन सब में बहुत बहुत केयरफुल रहेंगे और फिर हम उसको आंसर करेंगे, नहीं तो जरा सा भी सावधानी और फिर जिंदगी की परेशानी, वो हम नहीं करने वाले हैं। ओके, आगे चलते हैं, ठीक है। तो यहीं तक this is this is what we have. तो ये अगर आप सारी की सारी जो चेकलिस्ट है जो मैंने आपको कहा है for preparing for judiciary examination, तो आपको ये सब देखना पड़ेगा। इसके अलावा अगर मैं दो तीन चीज़ें और ऐड कर दूं, जैसे कि मैंने आपको कहा कि आपको डटे रहना है, जिसका वर्ड है परसिवरेंस। ओके, आपके जो जुडिशियल जो जितने भी प्रेसिडेंट्स हैं, जजमेंट्स हैं, ये सारे के सारे आपके एक तरीके से हथियार हैं जब आप कोई आंसर लिखते हैं वहाँ पे। तो इसकी भी नॉलेज, इसकी भी अंडरस्टैंडिंग, इसका रिकॉल, इसके साइटेशन, ये सारे के सारे आपको करने पड़ेंगे। फाइन, तो आई होप ये वीडियो आपको कुछ इंसाइट दिया होगा। So thank you so much for listening to me.